हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Triumph की Speed T4 के बारे में। मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा। जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन दबाना ना बोले ताकि हमारी वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Triumph ने भारत में अपनी अपनी 400 cc सीरीज़ में लेटेस्ट Triumph Speed T4 को भारत में लॉन्च कर दिया है। ये एक बेहद ही हाईटेक क्लासिक बाइक है जो देखने में तो बेहद स्टाइलिश और ट्रेंडी है ही, साथ ही साथ इसमें जोरदार परफॉर्मेंस भी मिल जाती है। सबसे पहले बात करें इसके लुक के बारे में तो बाइक तीन आकर्षक रंग में उपलब्ध है, वाइट, रेड और ब्लैक। साथ ही साथ नई कलर स्कीम्स के साथ ये बेहद ही ट्रेंडी नजर आती हैं। इस Speed T4 काफ़ी हद तक Speed 400 के डिज़ाइन एलिमेंट्स को, को बरकरार रखती है, जिसमें दोस्तों आपको आकर्षक ग्राफिक्स से लैस एक रीडिजाइन फ्यूल टैंक, एक अपडेटेड सीट और नए बार एंड मिरर शामिल हैं। बात करें दोस्तों इस बाइक फीचर्स के बारे में तो आपको इस बाइक में हाई टेक फीचर्स मिलने वाले हैं, जिसमें कि दोस्तों आपको कंप्लीट एलईडी लाइटिंग, 17 इंच के एलॉय व्हील्स, एक सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट पैनल और 43 मिलीमीटर टेलीस्कोपिक फोक्स और एक रियर मोनोशॉक के साथ उन्नत सस्पेंशन मिलने वाला है। अगर ब्रेकिंग के बारे में बात करें तो आपको फ्रंट में 300 मिलीमीटर Disc और पीछे 230 मिलीमीटर Disc मिल जाता है, जो कि दोस्तों आपकी बेहतर सुरक्षा के लिए डुअल चैनल एबीएस के साथ दिखाने को मिल जाएगी। बात करें इसके इंजन के बारे तो इसमें तीन सौ अट्ठानवे cc single cylinder liquid cooled engine मिलता है, जो कि दोस्तों आपको 30.6 bhp और 36 Nm torque पैदा करके देता है। दोस्तों ये 6 स्पीड ट्रांसमिशन के माध्यम से दिया जाता है, जो बेहतरीन लो एंड torque के लिए डिज़ाइन किया गया। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं इसकी कीमत के बारे में तो Triumph Speed T4 के प्राइस आपको दो लाख रुपए सत्रह हज़ार देखने मिल जाएंगी, जो कि ex-showroom की शुरुआती कीमत है। तो दोस्तों आपको Triumph की यह बाइक किसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।